इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में अगर मोस्ट मिसअंडरस्टूड फिल्म का अवार्ड किसी को देना है तो वो अनडाउटेडली prabhas की फिल्म salaar को जाएगा। जिसने फिल्म देखी है वो अच्छे से जानता है one of the most iconic comeback है ये किसी भी इंडियन एक्टर का आफ्टर इतना बड़ा डिजास्टर फेलियर। हमेशा गलती फिल्म बनाने वालों की नहीं होती, कभी-कभी फिल्म देखने वाले भी बहुत बड़ा पाप कर देते हैं। थिएट्रिकल एक्सपीरियंस ऐसा जिसके बाद समझ आया बड़ी स्क्रीन पे फिल्म देखना किसको बोलते हैं, वो काली माता sequence out of this world. लेकिन बॉक्स ऑफिस क्लैश और नंबर्स के चक्कर में काफी लोग चूक गए। बाद में ओटीटी पे फिल्म को देखा तब गलती समझ आई। तो स्पेशली आप गलत लोगों के लिए गलती सुधारने का दूसरा मौका आया है, क्योंकि जितना सोचा था उससे बहुत जल्दी salaar 2 का न्योता आया है। ये चेहरा याद है, फिल्म में अचानक से वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, पूरी कहानी बदल दी थी सिर्फ इस एक कैरेक्टर ने। और अब रियल लाइफ में भी इन्होंने कांड कर दिया है, क्योंकि रिसेंटली एक इंटरव्यू में सर जी ने रिवील किया है कि salaar part 2 की शूटिंग इसी साल अप्रैल में स्टार्ट होगी। तो माने हम लोग जो सोच रहे थे डायरेक्टर prashanth neel पहले N T R 31 complete करके रिलीज करेंगे, उसके बाद salaar 2 का नंबर आएगा, एकदम गलत सर। prashanth neel और prabhas दोनों का सबसे ज्यादा फोकस इस वक्त अगर किसी फिल्म पे है तो उसका नाम है salaar part 2। और जिस पॉइंट पे salaar के फर्स्ट पार्ट को खत्म किया गया था, लिटरली रोंगटे खड़े हो गए थे सबके। पहले वो कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा और अब देवा वरदा दो जिस्म एक जान से जानी दुश्मन क्यों और कैसे बन गए। तो यार अंदर की सीक्रेट खबर इस टाइम ये है कि salaar 2 हेवीली इंस्पायर्ड होने वाली है महाभारत से। दुर्योधन कर्ण की दोस्ती, वो राजा की गद्दी जिस पर बैठना कर्ण को चाहिए था, लेकिन दोस्ती में सब कुछ दुर्योधन के नाम कर दिया। बस इसी फैमिली ड्रामा में मास्टरमाइंड prashanth neel ने गेम ऑफ थ्रोन्स के ट्विस्ट एंड टर्न्स को शामिल करके एक बहुत ही खतरनाक कहानी तैयार की है फॉर salaar 2। फिल्म के जो प्रोड्यूसर हैं विजय सर, उन्होंने ऑलरेडी बहुत पहले बता दिया था कि पार्ट 2 की कहानी रेडी है, बस उसको शूट करके रिलीज कर देना है। क्लियरली बोला था उन्होंने, प्लान्स ऐसे हैं कि salaar 2 2025 के एंड तक थिएटर्स की स्क्रीन पे पहुंच जाएगी किसी भी तरह। अरे इवन बाहुबली 1 और बाहुबली 2 की release date के बीच में सिर्फ 1.5 साल का फर्क था, अगर वो रिलीज हो गई तो salaar को लेट क्यों करना। सब कुछ डिपेंड करता है prabhas के ऊपर, जिनके बारे में इंटरेस्टिंगली ये पता चला है कि वो नेक्स्ट फिल्म संदीप वांगा के साथ स्पिरिट करेंगे। और संदीप वांगा ने खुद रिवील किया था कि वो स्पिरिट पे काम स्टार्ट करेंगे 2024 के एकदम एंड में, अराउंड नवंबर दिसंबर। तो बॉस कहीं ऐसा तो नहीं prabhas अप्रैल से लेकर दिसंबर तक salaar part 2 एकदम फिनिश करने वाले हैं, क्योंकि कुछ इनसाइड स्टोरीज ऐसी भी आई थी कि नील साहब ने पार्ट 1 के साथ साथ थोड़ा बहुत शूट पार्ट 2 के लिए भी कर लिया था। ये डायनासोर वाला सीन उसका प्रूफ है। देखो सर, 3 इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स होंगे इस बार पार्ट 2 में जिनका सबसे ज्यादा ध्यान रखना चाहिए आपको। पहला, shruti haasan का इस पूरी कहानी से मिस्टीरियस कनेक्शन, कौन है ये और उनको बचाने के लिए देवा ने खुद को रिवील क्यों कर दिया। इनको बचाना इतना जरूरी क्यों है कि देवा ने जो सील खुद बनाई उसको भी रोक दिया। चेस में होती है ना रानी, राजा को जिंदा रखने वाली, समझ जाओ ये वही है। कैरेक्टर नंबर 2 है मदर, जिनके एक इशारे पे देवा शैतान में बदल जाता है और खून खराबा ऐसा जिससे शायद वो खुद डर जाता है। पक्की बात है पार्ट 2 में शौर्यंगा की कहानी देवा की माँ अपनी जुबानी सुनाएंगी और तब समझ आएगा बदला लेना दोस्ती से जरूरी कैसे बन गया।
और बदले से याद आया तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर राजा मन्नार, कहीं ना कहीं यही वो रीजन है जिस वजह से अब देवा और वरदा में से सिर्फ एक जिएगा। प्रेजेंट के जो सीन्स दिखाए थे पार्ट वन में पृथ्वीराज वाले, उसमें राजा मन्नार एकदम मिसिंग। मैसेज क्लियर था, देवा ने उनका गेम ओवर कर दिया है और शायद इसी वजह से राजा मन्नार की बेटी देवा का कटा हुआ सर देखना चाहती है, लेकिन दोस्ती की वजह से शायद वरदा ने आज तक उसको जिंदा रखा है। एक चौथा बड़ा सीक्रेट कैरेक्टर देवा के फादर का भी है। कौन है वो जिसका बदला बेटा ले रहा है, किस एक्टर को कास्ट करते हैं, वो देखने में मजा आएगा। मुद्दे की बात यह है, जैसे Salaar part one seventy percent action scenes पे डिपेंड कर रही थी, पार्ट टू में ये रेशियो फिफ्टी फिफ्टी होगा विद स्टोरी टेलिंग। कहानी बहुत इंटरेस्टिंग होगी। वैसे पता ये भी चला है कि salaar part 2 के लिए होम्बाले प्रोडक्शंस अपना खजाना खोलने वाला है, क्योंकि फिल्म का बजट पाँच सौ तक जाने वाला है। तैयार रहिएगा, अप्रैल में हो सकता है शूटिंग स्टार्ट होते ही फिल्म का अनाउंसमेंट teaser भी रिवील किया जाए। salaar बदला लेगा आप सब लोगों से। रेडी? बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.